हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो आर चानल जिसका नाम है रुणजी रियक्शन मैं हूँ पैडी और मैं हूँ प्रतिक्षा आज हम जिस उडियो पे रियक्शन करने वाले ओ है अल्ला का कोई रिष्टेदार नहीं तो ए वीडियो है इंजिनेर मुहमद अली मिर्जा साहब ज कि अच्छा दुनिया में अगर किसी बादशा को कोई बदमाश आके धंकी लगाए और उसे कह कि मैं तरह बंदे चोक लेड़ने ने तरह बंदे उठा लूँगा तरह बंदे अगवा कर लूँगा सारे तो दुनिया का बादशा क्या कहता है तो मैं तक नहीं तैसी तेरी तेरी चुरत यहीं कहता है न क्योंकि वो यह ख्याल करता है कि मेरी बादशाई इस ट्रेक पर लग दी है कि मेरे बंदे उठाएगा व आरे बंदे खुबा कर लोगा चंद एक लोगी तेरे साथ होंगे और अल्ला सुरे सबा में कह रहा है कि उसने अपनी बात पूरी भी कर दिखाई है तो इसके मुकाबले पे अल्ला ये नहीं ये नहीं कहा कि मैं तकनावा किसना तू करना है एसी दित एसी तेरी नहीं क्योंके अल्ला तो बेपरवा है उसने अपने नभी भेजे हैं किताबें भेजी हैं और क्या करें वो इससे बड़ा क्या काम करें किताबें भेज दी पेगंबर भेज दी है हाग का हाग होना बातिल का बातिल होना बता दिया इम्मा शाकिरूं वा इम्मा कफूरा चाहे तो शुकर गुजारी की रविश रिख त्यार करो खाना शुकरी की लेकिन आखरत में निशोड़ूंगा जिसने ना शुकरी की ये जेन में रखना लेकिन अदायत भी सबको प्लेट में रखने दूँगा जो लोग कोशिश करेंगे उनी के लिए हग के रास्ते खोलूँगा जो कोशिश नहीं करेगा द्रिया के कनारे भी प्यासा मर जाएगा जिस तरह अक्सर मुसल्मान मर रहे हैं इसमेद कुरान गरों में पढ़ा हुआ है लेकिन वो पढ़ा हुआ नहीं है पढ़ा ही हुआ है और किदर गोरें जो हैं वो मरने से पहले जिनाब कुरान तर्जबे से पढ़ रहे हैं उनको अदायत मिल रही है यह आपके साउन है मेरे भाईयो अल्ला का तो कोई रिष्टदार नहीं है जो कोशिश करेगा उसको अदायत मिलेगी अजी समय नहीं साइडी को रिष्टदारी यह लाना यहुदियों का भी यह यही खीदा था ना इसलिए सुरह बग्रा के जो नो रुकू है वो पूरा यहुदियों के पर मुगदम है तुम से पर पहले एक लाडली उम्मत थी तीन किताबे उसमें आई सैकड़ों पेगंबर आए उसके बावजूद जब उन्होंने रुक गरदानी की उठा के ल्ला ने परेमारा तुरिबत अलिहमु जिल्ला वलमसकना आज तक जिल्लत और मसकना तुर्के बर मुसल्मत तुम क्या शया हो लेकिन हम पिर भी कहते रहते हैं याला जो कुछ भी है तेरे महभूद की उम्मत से असल में हम यह कह रहे होते हैं याला असी कोनी सिद्धा हो ना सिद्धी जी कहा लाँ एन जिसानों कुबूल कर ला यही है न तो और क्या मतलब है इसका मैं कहता हूँ अगर दुनिया में मौरला अस एक्टिव होते हैं फौर उसी वक सार के पूर जुदी पढ़ती के महभूद का नाम लेते हो और करतूद में अपने देखते हैं तो दुनिया के पास्चाज कहता है मैं तकना के साँ तो छुकने मेरे बंदे तेरी है सेवी तक अल्ला तो गारा रहा है जो कोई भी फिर शेतान तेरी पैर भी करेगा ना मेरे बंदों में से तो मैंने किसी बंदे या गुरंटी ने ली लिए मैं उसको और से तेरे तुझे और तेरे सारे फाल्वर्स को दोजख में डाल दूँगा दूँगा तुझसे और तेरे फाल्वर्स से यानि मैं अपने किसी बंदे की कोई गरंटी नहीं लेता मेरा काम है सिर्फ हागबात पहुचाना पेहमरों को भी का गया अब जान बूच के जो गुमरा होगा तो आल्ला दरमाता है तुझे भी और तेरे फाल्वर्स को उठा के दोजख में फेक तूँगा और कुरान एकीम की सक्त तरीन आयत मैं अक्सर कोड़ करता हूँ सुरत अराफ आयत नंबर 179 और बेशक हमने कसरत के साथ जिन और इनसा तैदाई दोजख के लिए किया कितने खतना आगे लफाज है लेकिन इसके आगे लफाज है अनला कोई फ़नाटिक नहीं है ना उजब ला लाँ परमाता है हमने उनको दिल दिये थे अकल दी थी सोचते नहीं कान दिये थे सुनते नहीं आँखें दी थी देखते नहीं यानि इन इस्टूमेट्स को यूस करके हकबात असल करने कोशी नहीं करते अलाईक अकल अनाम बलहुम अबल ये चुपायों की मानने थे बलके इन से भी गे गुज़ने है जो लाईलग बने हुए है कान आँख अकल को यूस करके हक बात और बातल में तमीज नहीं करते हैं तो ये दोज़ख के लिए पैदा हुए है और हमें नजर भी आ रहा है एक सरीयत वाकी दोज़ख के लिए पैदा हुई हुई है अजर ना मिन अन्दार आज के दोर में जब हम नबी लिए पैदावत पेश करेंगे तो हम कहेंगे कि देखो तुम्हें खोल खोल के सही बाते बता रहे हैं कोई चंदा बुग नहीं बनाई हुई है कोई कुर्बानी की कहाले नहीं जमा कर रहे है खोल के मुफ्थ तुम्हें ये सारी सचाई बता रहे है और आना मिनल्मतकलिफीन और आई नबी लिएस्लाम आफ फरमा दीजिए मैं तकल्फ भी करने वाला नहीं हूई हाई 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 दुनिया का पूरे का पूरा ड्गोसला जो है ना मजबी अप्रोच में वो चाली तकल्फ के उपर रहा है क्या तकल्फ है कि अलमा जो है वो अपनी आउडियंस को खोल के बार बताने ही जाते हैं वो तकल्फ कर जाते हैं और ने जी देखो ना ड्रैट नहीं काल करनी जाए है और नबी लिएस्लाम का जा रहा है कि आप फरमाएं कि मैं आई ड्रैट गाल करना लाजए क्या मतलब कि अल्ला ने किसी दी कोई गरंटी नीचे लई अल्ला तकल्फ नहीं कोई तकल्फ नहीं है नबी लिएसलाम कुड़ डूल के इनको बात करते है अब जो कुरान पढ़ेगा तो उसको ये मिठी मिठी तकरीरें जो लोगों की चाली है औरों की कानिया बुर्गों की कानिया जानवरों की कानिया ठीक है जी एक कानिया और उन्हें पर पता लगे कुरान पढ़े वह लादे वह बन्हें पता लगे सही बुखारी में अदी से नबी लिएसलाम एक चौराहे से गुजर रहे थे कुछ साब एकराम आपस में हसी मजाग कर रहे था आपने उनके हसने की आवाद सुनी ये बुखारी शरीफ है ये स्टोरी शरीफ नहीं है आप खड़े होगे और आपने फरमाया अल्ला की कसम जो कुछ मैं जानता हूँ ना अगर तुम जानते होते तो तुम जादा रोया करते कम वसा करते कि आखरत में कितनी सकती होने वादी है लेकिन टीवी के ओपर सोशल मीडिया के ओपर ऐसे वाइसीन के क्लिप जी देखो ना जी ऐभी ते है रहे किनना सोना बोल लेने माशाला लग दा होनी जिनल भी पहुचा लगा है पता लग जाएगा इत्ली भी जिनल अपनी ये तो नो और मौला अली अली एसलाम का कौल है कि इनसान सोया हुआ जैसे ही मरेगा जाग जाएगा ओओ ये क्या हो गया ये ओओ जानी है लेकिन उस टाम हो का कोई फायदा नहीं वो मेरा मसला नमर 196 आप सुन ले काश मैं दुनिया में वापस जा सकता उस वक्तिसान केगा ये जाला मुझे दुनिया में दुवारा वापस बेज़े मैं पहले जागर सोशल मीडिया दो है वीडियो डिलीट करांगा एड़ी मिठी मिठी हैं वीडियो जे चूटियां स्टोरियां और नबी लिएस्लाम से जादा कोई खुश अखलाक नहीं है अगर ये अखलाकियात इस चीज़ का नाम हो मैंने बिल्कुल खुल डुल के बात कर दी है अल्ला ने किसी के को गरंटी नी उठाई भी जो पर्वी करेगा उसके हकमाद की उसको जन्त मिलेगी और जो शेतान के हथे चड़ेगा अल्ला ने कोई नहीं कहना कि मेरे बंदें निचाड़ दे नाई जाए दोजख में जाना है इन हुआ इल्ला धिक्र लिल्ला आलमीन ये गुरान तो नहीं है मगर नसीहत तमाम जहानवालों के लिए इस गुरान के जरीए मैं डर सुना रहा हूँ अनकरीब मरने के बाद कुछ अर्से के बाद तुम्हें खुद ही पता चल देगा जो कुछ मैं कहा रहा था ये कुछ हो जाएगा वोई जो मैंने कहा है न कि मर के इनसान को पता चल देगा सब कुछ और कहते हैं जी वो कौन ही जी अगए जाकर पता लग जाएगा कुछ ठीक है कुछ गलत है मैं कहते अगए जाकर पता नहीं लग जाएगा पता लग जाएगा जाएगा और यहां पे भी यही कहा जा रहा है कि अगए जाकर लग पता जाएगा आसका बैठ कर सर Grandpa बहुत ही मतलब डीटे में इन्हें बतायी कि अन्हों कोई रिश्तिदार नहीं है पतलब इन्होंने बता है कि कुरान में पढ़ थे समझ करने बताते हैं आपने बयान में तो यह थी आज की वीडियो और मतलब इनका समझाने का तरिका मतलब बहुत ही डीटेल नौलेज इनको अगर समझाते हैं भी आइसे बहुत इजी लैंगवेज में इनके और भी हम वीडियो पर रियक्शन जरूर करेंगे और ओ जो वीड बहुत अच्छ लगी एक भाई साहब ने सजस्ट की थी कि ए वीडियो पर आप रियाक्षन कीजिए तो सच में उसका शुक्रियादा करना चाहिए और हमें तो ए वीडियो बहुत अच्छ लगी आपको कैसे लगी कमेंट करके बताए और वीडियो को लाइक शेर और कमेंट की मिलते ऐसे एक अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखेगा